आज हम हमारे हिंदी भी स्वय में हमारी दूसरी इकाई जिसका नाम है इदगाह यह एक कहानी है इसका अभ्यास करेंगे इसका अभ्यास अगले तीन पार्ट में हमने किया आज चोथा पार्ट उसमें आप सभी छात्रों का मैं हार्दिक स्वागत करती हूँ यह इदगाह कहानी उसमें आगे हमने तीन पार्ट में जो अभ्यास किया वो उसमें इदगाह जाने की तैयारिया हो रही है मैने भर के रोजे रखने के बाद आज इद आई है सब उत्सा हमें है, पुमंग में है गाम के लोग इदगा जाने की तैयारी कगए लेकिन ज्यादातर उत्सा है, वो किसमें है? बच्चों में है, बच्चों में कौन-कौन है? महमूद, मोहसीन, हामीद, नूर और समी आधि सब भी जो बालके हैं, वो खुसी से फूले नहीं समा रहे क्योंकि उत्से, उसमें जो उत्सा हवे वो उत्सा किस के लिए है? मेले में जाने के लिए तो ये सब बच्चे हैं वो इद्गा जाने के लिए उच्छ साह में है बड़े लोगों है उसको तो क्या है नमाज पढ़ने की है लेकिन बच्चों में है वो मेले में जाने का साह है तो यहां पर सब बच्चे इद्गा जा रहे हैं मेले में जा रहे हैं उसके साथ हामीद भी जा रहा हामीद है वो अलग लड़का है अलग कैसे हैं वो हम आगे देखेंगे तो हामीद है उसके पापा है वो हेजे की बीमारी में चल बसे थी उसकी मृत्य हो गई थी कुछ समय बाद उसकी मा वो भी मर गई अब हामीद है वो किसके साथ रहता है अपनी बुड़ी दादी के साथ रहता है उसकी बुड़ी दादी का नाम है अमीना कैसी है तो रुखी है गरीब है आज इद का दीन है लेकिन उसके घर में एक आना अनाज भी नहीं है तो अमिना है उसके पासदूखों कसे कोई पार है अमिन है वह ऐसी है दुखी है और हामिद है वो इद्गह जाने के लिए तयार है लेकिन हामिद के पास है वो कितने पैसे है दादी अमीना उसे कितने पैसे देती है तीन पैसे देती है उसके पास परने के लिए जूते भी नहीं है क्योंकि वो कैसा है गरीब है तो उसके आमिद है वो मेले में जाने के लिए ट्यार है आमिणा है फिन्ता कर रही है क्योंकि पीता כस जा रहा है अपने पीता के साथ अरगां लेकिन आमिद है किस है उसके तो पीता भी नहीं मा भी चल बसे है दादी है वो कैसी है बुड़ी है तो हामित जाए तो किसके साथ जाए तो बुड़ी दादी है वो चिंता करती है उससे डर है कि इसको मैं अकेले कैसे मेले में जाने तो दादी अमीना को हामित क्या कहता है कि दादी तुम डरना नहीं मैं सबसे पहले आ तो ऐसे हैं वो सब है वो गाह जाते हैं उसके साथ आमीद भी जाता है वहां सब नमाज बढ़ते हैं नमाज खत्म होने पर सब लोग एक दूसरे को गले मिलते हैं बाद में सब मेले में जाते हैं मेले में क्या होता है क्या होता है चक्डोड होते हैं मिठाईया की दुकाने होती है खिलाने की दुकाने होती है तो सब बचे हैं वहां पर क्या करते हैं इंडोले में बैठते हैं चरका होता है चरके पर बैठते हैं खिलोने खरिदते हैं मिठाईयां खरिदते हैं और सब है इ इन ही परिश्यों इतने मेंगे खिलोने खरीदे, तो कईसे खरीदे, तो सब बच्चे हैं, वो क्या करते हैं, खिलोने कईसे हैं, मिठी के बने हुए हैً, तो हामिक सोचता है, यह SMITH, लोने हैं वो तो मिठी से बने हुए हाथ से चूट जाए तो टूट जाए चूर-चूर हो जाए ऐसे खिलोने लेकर बें क्या करोंगा तो वो मिठाई भी नहीं खरिता है क्योंकि उसके पास है वो कितने पैसे हैं तीन ही पैसे हैं तो दुकाने मिठाई ये की आती है मिठाई नहीं खरिकता है खिलोने भी नहीं खरिकता है और वह जब आगे बढ़ता है देख रोहे की दुकान आती है तब उसकी नजर किसके पर पड़ती है चीम्टे पर पड़ती है तो उसे क्या याद आता है उसके दादी याद आती है क्या दादी है वह जब रोटी पकाती है तो त जादी का खयाल आता है और वो चिम्टा ले लेता है और जब चिम्टा है वो ले लेता है तो उसके जो दोस्ते जो मित्र है उससे वो क्या करते हैं चिम्टा देखकर उसकी उड़ाने लगते हैं तो हामीद है वो क्या करता है चिम्टे को देखकर बढ़ाई करता है सब हैं वो उसकी बढ़ाई से दंग रह जाते हैं ऐसी बढ़ाई करते हैं कि आपने हैं वो मिटी के खिलोने खरीदे हैं वो तो तूट जाएंगे लेकिन मेरा चिम्टा है वो कैसा है बहादूर सेर जैसा है उससे कोई जीत नहीं सकता तो ऐसे है वो छिम्टा लेकर है वो गहर आता है तो सब बच्चे हैं हो खुसी आनंद में है अपने अपने क्हिलोने लिए शूए है लेकिन कैसे क्हिलोने लिए है मिटी के खिलोने लिए हुए है तो पहले हमने आगी देखा था कि एक खिलोना है जो बिस्ती है वो तूट चाता है अब आगे बढ़ते हैं इस कहानी में मिया नूरेने वकिल का अंत इससे भी ज्यादा गवरव में हातो वकिल जमीन पर या ताक पर बैठ नहीं सकते उसकी मर्यादा का विचार तो करना ही हुगा के वकिल चे जमीन उपर बेशे ने यहनी मर्यादानों आपणे विचार कर वो पले दिवार में दो खुटिया घाडी गई और उन पर लकडी का एक पट्रा रखा गया पट्रे पर एक गच का कालीन विचाया गई दिवाल हुए दिवाल में वे किली ने खोडवामा अववि पच्छी यहना उपरेकर लाकडी नो पट्रा आगवामा अवऔ ने પચી એના ઉપર છે એ કાગળ નું છે એ ચાદર જેઉં બિછાવામાવયુથ ને પચી પાથ્રિ ના કૂં પચી એના लकेल साइबने ते बेसारे चे नूरे ने उनिये पंखा जलना सरू किया पछी नूरे चे इपपेलाना जमानामा पंखो आओ तो प्लास्टिक ना पंखा हुँ ए पुठा ना पंखा बनावे ए वेरितना तो ए पंखो नी शरू करियू राजा होई राजा ने आजु बाजु जो शुम तमे योला जे पंखा होई ये पंखो छे येने राजा बोजनी जेम वकिलने बेशाड येने बचे पंखो नाखवानों सरू करें अदालतों मां तो के ठास ततिया और विजली के पंखे होते हैं क्या यहां मामूली पंखा भी नहीं है क्या अदालतों मां छे विजली लाइट सी चाले वो पंखो वोई यहां तो के छे के मामूली सामान्य पंखो पंखो पंचे नहीं बास का पंखा आया और हुरे हवा करने लगा बच्छी वास नो पंखो लईया वेचे और उनका माति का चोला माति में बिल गए हाव ये आशनों पंको लए आवेच चे अन्ये नूरे चे ने हवड लागू आव लागे चे तो ये ना थी हवड नाकता नाकता खबरने जे पंको चे ये इने लागी गयो वकिल सहभ ने एटले एसुथयो माटी नावता एटले इसुथयो 2T मृतियु लो केटले यहनों नास्तियु मृतियु पामे पड़ा तो रम्मा पड़ू छे इतले नस्टर थे जाए छे और माटी इनू जे इना जे कटका-कटका हुए बदा पाचा केचे के कटका-कटका थेगी आने माटी मां मारी फिर बड़े जोर से मातम हुआ पचे छे ए बद्धा छे जोर सोर्ती छे एनों सोक मनावा लाग्या और वकिल साब की अस्तिया गुरे पर डाल गई पचे छे वकिल साइब ने जे माटी ना जे बदा कटका हाता एने सुखे छे पस्ति आछे एने खच्रामा भुकवामा आवे अब मिया हामित का हाल सुनिए अवे छे अब जो मिया हामित छे इसुलाईने आवे छे चीमटो लाईने आवे छे चीपियो लाईने आवे छे तो केचे आवे एनों आपणे हाल जोई तो अमीना उसकी आवज सुनते ही दोडी और उसको गोध में उठाकर प्यार काने लई इनी दादी मां छे जे अमीना छे एनों अवाद सांबडे छे अने दोडी ने आवे छे अने पचे तेने फोडा माल लाई याने ब्रेम करवा लागे जाए छे सहसा उसके हाथ में चीमटा देखकर इवा चोकी सहसा एटले तरत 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 पचे तेना हाथ मां जे चीपियो खरीदू छे घाई पैसे में केटला पैसा माा ले दूखे तो के त्रल Hills पैसा अमीदेने दादी ने सूज़ावा बाप्यशे कित्रा पैसा मा ले दे लोग Dal out अमिनाने चाती फीटी अमिना चे चाती पीटने लगी चाती पीटना मतलग रुखी होना के बहुत बहुत रुखी होने लगी कि यह कैसा बे समझ लड़का है कि दोपर हुआ कुछ खाया ना पिया के चे आचे इक के वो समझ वगर नो छोकरों जे भेशंचे जिनामा समझ न वए तै तो यह कैछे के बेसमझ लगर ड़काहिए समझ वगर नो छोकरों चे बपोर थै काई खादू नथी काई पीधू नथी और क्या लाया ची मटा शारे मेले में तुझे कोई चीज नहीं मिली दादी सुके छे हामीद ने दादी एम के छे का ओड़ो मोटो मेड़ो हतो तो पूरे पूरा मेड़ा मा ताने विजी कोई वस्तू ना मड़ी जो या लोएका चिम्टा उठालाए जो आ लोखंड नो जे चिपियो छे ए उपारी ने लग्यागा हामीद ने अपरादी भाव से कहा अब हामीद उसे एसा लगा कि मैंने कुछ गलत कर दिया के मैं काई खोटू कर ले दूछे मारा थी काई अपराद थाई यो छे तो ये अपराद भाव थी बोले छे तुमारी उंगलिया तवेसे चल जाते थी इसलिए मैंने लीना के तारी तमारी चे ये आंगडी चे तवामा दाजी जाती यती एकला माटे मेहा लई लिधो बुढिया का क्रोध तुरंत स्नेय में बदल गहे बच्चे में कितना अत्याक कितना सद्भाव और कितना विवेक चे बुढिया छे एने दाधी चे ये मोटी उमर नाची एने पिला क्रोध आवी खोत्तों कि तुर्ट तरफ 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 यें कितना सद्भाव और कितना सद्भाव और कितना युट बुढियों दूसरों को खिलोने लेते और मिठाईया खाते देखकर इसका मन कितना लल्चाया हुगा बुदी दादी छे विचार करेचे एने मनमा एवु लागे छे कि विज्जा लोक बदा छे ए रमकणा लेता ता मिठाईया खाता आसे त्यारे एम कि एने जोई अने आ हामिदनु मन छ इतना जक्त इससे हुआ कैसे के छे कि आपलू बधू छे इने स्वयम अने दिरज केविरीते राकी एम क्या आटले बदी दिरज ही के के ना थे के वी रीते राइके अमीना का मन गदगद हो गया अमीना छे एम मन छे गदगद थेगे वह रोने लगे पछिते व्रोवा पड़ी जाती थी। तो यह कहानी में एक गरिब बालक की प्रतिभा उसके त्याग और उसकी व्यववारिक गुंदिक परिति प्रिजनी और प्रढ़ मीजया है करम में झाल झाल